Yasna kitchen with creator में एक बार फिर से आप लोगों का welcome. आज मैं बनाने जा रही हूँ भिंडी की भाजी। तो परफेक्ट भिंडी की भाजी कैसे बनती है वीडियो में बने रहिएगा, मैं आज आप लोगों को बताऊंगी। मैं यहाँ हाफ के जी भिंडी ले ली हूँ और वो भी ताज़ी। आपने देखा होगा कि हाथ से तुरंत टूट गई है। तो भिंडी को मैंने अच्छे से वॉश करके साइड में रख दिया है। यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज काट ली हूँ, चार सूखी मिर्च ले लिया है, थोड़े से लहसुन और थोड़े से अदरक को बारीक चॉप कर लिया था। यहाँ हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर है, यहाँ मैं ले ली हूँ। उसके बाद चलिए कढ़ाई को मैं चढ़ा दी हूँ गैस पे और इधर मैं भिंडी को काट ली हूँ। तो चलिए मेरा कढ़ाई गर्म हो गया है, उसमें मैं तेल डाल दूँगी। तेल आप अपने हिसाब से डालिएगा। तो यहाँ तेल डाल दी हूँ, तेल को गर्म हो गई है। इसके बाद इसमें जीरा डाल दी हूँ। जीरा को थोड़ा चटकने दीजिएगा। उसके बाद इसमें लहसुन और अदरक को डाल दूँगी और सूखी मिर्च को डाल दूँगी। उसके बाद इसमें प्याज को डाल दूँगी। इन सबको डाल करके अच्छे से चला लूँगी और उसके बाद इसे दो तीन बार चलाऊँगी, ज़्यादा नहीं चलाना है, एकदम लाइट ब्राउन रखना है। जब आपका प्याज लाइट ब्राउन हो जाए, आप दो से तीन बार चलाएंगे तो वो हल्का लाइट ब्राउन हो जाएगा। देखिए हल्का लाइट ब्राउन हो गया है। इसके बाद इसमें मैं भिंडी ऐड कर दूँगी। देखिए मैं दो ही बार चलाई हूँ, आपने वीडियो में देखा होगा। तो अब मैं इसमें भिंडी ऐड कर दूँगी, सारी भिंडी को ऐड कर दूँगी और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जब तक मेरा भिंडी मिक्स हो रहा है, आप लोग चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और आप लोग भी इस प्रोसेस से जा कर के घर पे Bhindi ki Bhungiya ट्राई करें और कमेंट में हमको बताइएगा कि आप लोगों को ये प्रोसेस से भिंडी की भाजी कैसी लगी। तो यहाँ पे मैं बीच-बीच में भिंडी को चलाती रहूँगी। तो यहाँ नमक मैं डाली हूँ, स्वाद अनुसार डालिएगा नमक। मैं दो छोटे चम्मच नमक डाली हूँ और जो मसाला लिया था हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर वो डाली हूँ। मिर्च मैं सूखी डाल चुकी थी, इसीलिए मैं मिर्च पाउडर नहीं डाली हूँ। आप चाहे तो डाल भी सकते हैं अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो। और इन सबको मिक्स करके थोड़े थोड़े देर पे चलाती रहूँगी। अगर ढक करके चलाएंगे तो ज़्यादा बढ़िया होगा, आपकी भिंडी बहुत जल्दी भी हो जाएगी। तो यहाँ देखिए मैं ढक करके इसे चला रही हूँ, तो देखिए कितना जल्दी हो गया है। तो सेम इसी प्रोसेस से बनाइए।
एकदम टेस्टी बनेगा। और आप लोग कमेंट में ये भी मुझे बताया करिए कि आप लोग को वो नेक्स्ट रेसिपी क्या देखना है, मैं वो बनाने की कोशिश करूँगी आप लोगों के लिए। तो देखिए ढक कर के भिंडी को बनाने से कितना जल्दी हो गया। लगभग मेरा भिंडी बस पक चुका है। अब दो से तीन बार और चलाऊँगी, उसके बाद गैस को बंद कर दूँगी। देख सकते हैं भिंडी पक चुकी है और कलर भी इसका आ गया है। तो चलिए मेरा भिंडी अब पक चुका है। तो ये लीजिए आपका भिंडी का भजिया या Bhindi ki Bhungiya जो भी कहते हैं वो आपका तैयार है। तो आप इसे दाल चावल के साथ खाएं या रोटी के साथ खाएं, दोनों के साथ बहुत टेस्टी रखने वाला। और कमेंट में प्लीज़ बताइएगा कि कैसा बना है। मैं फिर मिलूँगी नेक्स्ट।